निती बनाते वक्त गहराईयों के साथ जड़ से समस्या के समाधान के बारे में सोचने का मोदी जी का सुभाव है एगरिकल्चर के अंदर भी धेर सारे परिवर्टन हुए हैं और स्टार्ट अप से लेकर कुछ इस प्रकार की पॉलिसी जो हुई है जिसमें हमारे देश के युवा को विश्व के युवा के साथ कॉम्पिटिशन करने का प्लेटफॉर्म मंच मोदी जी ने उपलब्द करा है मित्रो ये पूरी चीजे इसलिए हो सकती है कि मोदी जी के कुछ व्यक्तिगत गुमों के बारे में भी मैं जरूर बात करना चाहता हूँ मोदी जी से बड़ा सुरोता मैंने देखा नहीं है मेरे जीवन मैं चालीस साल से काम करता हूँ देख सारे नेताओं के संपर्क में भी आया हूँ नेती मोदी जी से बड़ा सुरोता कोई नहीं है और सुनते भी एकागरता के साथ है आप सायद बोल कर निकल जाओगे भूल जाओगे मगर पांच साल के बाद वो कहेंगे नहीं भी पहले तो आपने ये कहा था अब ये कह रहे हो क्या हो गया तब जाकर आपको वालूं पढ़ेगा कि मैं पहले वोला था बहुत धैरे के साथ सुनना ये बहुत बड़ा उनका गूं है दूसरी बात एक अंग्रेजी कहावत है blood is thicker than water व्यक्ति अपने आसपास का ही सोता है अपने परिवार जनों का ही सोता है परिवार के बात समाज का सोता है यहाँ पर उल्टा है उन्होंने कहावत को गलत साबित कर दिया है इन्होंने समाज को ही अपना परिवार मान कर आगे बढ़ेंगा देश की राग्विती में ऐसा नेता दूर्विन लेकर भी डून नहीं पाते जिसके परिवार को कोई जानता ही नहों परिवार के किसी व्यक्ति का नाम कहीं पर किसी ने सुना नहों तो ब्लड इस धिकर जन वाटर एक आहवत को मोदी जी ने गलत साबित किया है उनकी सोच की दिशा उद्धो दिशा है वो हमेशा रचनात्मत तरीके से सूते हैं वो हमेशा उच्छ लक्षों की वार सूते हैं और वो हमेशा सबसे ज़्यादा परियाम लाने की सूते हैं य गंवेदन सिल्टा चोसर से छोटे व्यक्ति के बारे में सोचना देश के प्रधानमंत्रिय नाते मैं एक छोटी सी चीज का उदाहन कहना चाहता हूं एक बहुत घंभीर मिटिंग चल रही थी उसक में पार्टी का अध्यक्स था मोदी जी के ओफिस में मिटिंग चल रही थी एक मयूर आया और उसने काच की दिवाल पर जोर से अपनी चौँच मारना सुरू कर दिया दो तिन मेट तक प्रट्रिया चली मोदी जी ने घंटी बजाई किसी को बुलाया और कहा कि भई इसका दाना आद नहीं डाला गया है जरा चिंता करवे भुखा है देश के प्रधानमंत्री को इस सोच इतनी बड़ी मिटिंग में आना यह बताता है कि कितने समवेदनसिल व्यक्ति है अनन्य राष्ट्र भक्ति मित्रो मैंने मोदी जी के साथ सालों से काम किया है मैं बेरोक टोक किसी जिजक के बगर कह सकता हर सोच में देश की सोच सबसे उपर और सबसे ज्यादा है और इसलिए आज 130 करोड की आबादी के मन में विश्वास है जब देश की सताब्दी बनाई जाएगी हम एक महान भारत को देख पाएंगे